Hello friends, welcome to Madhav dresses. आज की वीडियो में देखिए फ्रेंड्स, मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत ड्रेस लेकर आई हूँ। और देखिए इस ड्रेस को मैंने बनाया है जन्माष्टमी के लिए, अपने ठाकुर जी के लिए। तो यहाँ पर आज मैं सारी ड्रेस आपको दिखाऊँगी अपने ठाकुर जी की जो मैंने जन्माष्टमी के लिए तैयार की है। देखिए मैं इनकी फुल वीडियो तो अपलोड नहीं कर पाई क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी, इसलिए मैं आपको समझा दूँगी कि कैसे मैंने इन ड्रेसेस को बनाया है। सारी ड्रेस दिखाऊँगी और सारा मैं आपको समझाऊँगी, तो आप भी इस वीडियो को समझ करके जैसे मैं बता रही हूँ आप अपने लड्डू गोपाल के लिए बना लेंगे। तो देखिए जो मैंने ये ड्रेस तैयार की है यहाँ पर देखिए इसका डायामीटर है ये देखिए चौदह इंच, तो ये सात नंबर लड्डू गोपाल को भी आ जाएगी और आठ नंबर को भी बहुत आराम से आ जाएगी। अब जैसे देखिए हमें पहले एक डायामीटर कट कर लेना है चौदह इंच का, और कट करने के बाद उसके ऊपर एक अस्तर का कपड़ा लगा देना है। अस्तर का कपड़ा लगाने के बाद फिर हम देखिए इसको यहाँ से ऐसे मेज़र करेंगे तो यहाँ पर हमारी लंबाई देखिए साढ़े पाँच छः इंच जो भी आएगी, जब हम डायामीटर कट कर लेंगे तो उसमें से देखिए हाफ में या आपको जितनी चौड़ी फ्रिल रखनी है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर मार्क लगा ले। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये तीन इंच पर मार्क लगाया है, पूरे सर्कल पर तीन इंच पर मैंने मार्क लगा दिया है। फिर मैंने देखिए गोटा पट्टी फैब्रिक लिया था और इसकी मैंने जैसे हमने देखिए यहाँ पर तीन इंच छोड़ा है तो तीन का डबल हुआ छः इंच, तीन का डबल छः इंच, तो हम एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे तो सात इंच की मैंने पट्टी कट की थी यहाँ पर, और मैंने यहाँ पर तीन पट्टियाँ कट की थी बयालीस बयालीस इंच के अर्ज की। तीनों को आपस में जोड़ दिया और जोड़ के डबल कर लिया था पट्टी को। देखिए जब सात इंच की पट्टी को हम ऐसे डबल कर देंगे तो डबल करने के बाद इतनी ये यहाँ पर देखिए फ्रील आ जाएगी ऐसे, यानी कि पट्टी आ जाएगी। उस पट्टी से हमने प्लेट्स बनाई और प्लेट्स बना करके जो हमने मार्क लगाया था उस मार्क के ऊपर रख करके हम इसको सिलते गए। इस तरह की ड्रेसेस मैंने और भी अपने चैनल पर अपलोड की हुई है वीडियो, तो मैं लिंक दे दूंगी आपको एक दो का डिस्क्रिप्शन में, आप देख लीजिएगा कि किस तरह से हम इस फ्रिल को यहाँ पर लगाते हैं। तो जब हम ये पहली वाली फ्रिल को अपनी लगा लेंगे फिर उसके बाद हम नेट की पट्टी कट करेंगे। तो जहाँ पर देखिए हमारी सिलाई आएगी, जो सिलाई का मार्क आएगा वहाँ तक हम इसको यहाँ से मेज़र करेंगे। तो जितना भी आपका यहाँ से यहाँ तक आएगा, जैसे देखिए तीन आया या साढ़े तीन, जितना भी आया उतनी चौड़ाई की आप पट्टी कट कर लेंगे नेट की। और यहाँ पर भी लगभग आपकी तीन पट्टी इतनी बड़ी ड्रेस में लग जाएगी। तो तीनों से हम फ्रिल बनाएंगे, प्लेट बनाएंगे और प्लेट बना करके कमर पर यहाँ पर ऐसे देखिए सिल देंगे। सिलने के बाद नेफा लगाएंगे। तो बड़ी ड्रेस में हम नेफा लगाने के लिए चार इंच चौड़ी पट्टी कट करेंगे। चार इंच चौड़ी पट्टी कट कर लेंगे, उसको डबल कर देंगे और डबल करके इस पे नेफा लगा देंगे। नेफे की भी सेपरेट वीडियो है मेरे चैनल पर, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, तो आप देख सकते हैं कि नेफा मैंने कैसे लगाया हुआ है।
उसके बाद बारी आ जाती है हमारी चोली की। तो देखिए मैंने चोली थोड़ी सी देखिए मैं लंबी ही बनाती हूँ, जैसे कि मैंने कई बार आपको बताया है। तो यहाँ पर देखिए इस पट्टी की जो लंबाई है ये देखिए नौ इंच यहाँ तक है, अंदर भी गई हुई है। मैंने दस इंच यानी कि बीस इंच इसको लंबा लिया था। बीस इंच पट्टी लंबी पट्टी लेकर और देखिए मैंने चार इंच इसको चौड़ाई में लिया था और इसको हमने ऐसे मोड़ करके, दो बार ऐसे मोड़ करके, फिर इधर से मोड़ करके इस तरह से स्ट्रिप तैयार कर ली। उसके ऊपर टिश्यू रिबन लगा दिया और टिश्यू रिबन लगाने के बाद जब हमने देखिए जैसे बीस इंच ली है पट्टी, आप इसको छोटा बड़ा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, छोटी चोली बनानी है तो बना सकते हैं। इसको पट्टी को देखिए जैसे ऐसे हमारी पट्टी है, इसको ऐसे डबल कर देंगे और डबल करने के बाद नीचे सिलाई लगा देंगे और फिर नीचे यहाँ सेंटर में रख करके जो हमारा नेफा है इसके सेंटर में रखेंगे और इसको सिल देंगे। अब देखिए ड्रेस का मैंने आपको समझा दिया है, इसके बाद हम इसको डेकोरेट करेंगे। डेकोरेट करने से पहले देखिए मैं आपको कमर का मेज़रमेंट बताना भूल गई थी। यहाँ पर हमने एक इंच की कमर कट की है। अब देखिए डेकोरेट कैसे करना है। हाफ में तो हमने देखिए ये जलेबी बूटी लगा दी है और इसके हाफ में पहले हमने चाँद बूटी लगाई, उसके बाद में बीच में ये मोर पंख वाली बूटी लगाई। फिर देखिए मेरे पास एक लेस थी, उस लेस में से मैंने छोटे छोटे से ये पैच कट करके इसके चारों तरफ लगा दिए, तो बहुत ही खूबसूरत देखिए ड्रेस बन गई है। अब देखिए पगड़ी का मेजरमेंट आपको समझा देती हूँ। सात नंबर कान्हा जी के लिए जो हम गत्ते की लंबाई यानी कि कार्ड की लंबाई लेंगे वो सात इंच लेंगे, आठ नंबर के लिए सवा सात इंच लेंगे। और देखिए हाइट लेंगे ढाई इंच, दोनों के लिए आप ढाई इंच हाइट लें। आठ नंबर के लिए आप थोड़ी सी एक्स्ट्रा भी ले सकते हैं, दो पॉइंट, वैसे ढाई इंच भी काफ़ी रहेगी। और फिर देखिए पगड़ी के बेस मैंने बताए हुए हैं, इस तरह से आप बेस बना लें। उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि किस तरह से बेस बनाएँगे और पट्टी उसके ऊपर कवर करेंगे। फिर हमने दो कलगी बनाई है। देखिए हमने इसको सॉरी इसको हमने सवा दो इंच चौड़ाई में लिया था और पंद्रह इंच लंबाई में, दोनों सेम साइज़ की कलगी है और इसकी हमने कलगी बना करके पेस्ट कर दिया। और यहाँ पर देखिए पतला सा एक मेरे पास गोटा रखा हुआ था, इसको मैंने दो बार ऐसे राउंड करके लगा दिया। यहाँ पर एक चाँद बूटी लगा दी, दो मोर पंख के पैच लगा दिए और यहाँ पर छोटे छोटे स्टोन। और फिर देखिए ये प्लास्टिक वाले नग आते हैं, यहाँ पर मैंने प्लास्टिक वाले नगों को पेस्ट कर दिया। तो बहुत ही सुंदर सी देखिए पगड़ी और हमारी ड्रेस बन करके तैयार हो गई है। अब मैं आपको दूसरी ड्रेस दिखा देती हूँ। देखिए दूसरी ड्रेस मैंने इससे बस थोड़ी सी छोटी बनाई हुई है। यहाँ पर इसका डायामीटर है देखिए वो चौदह इंच था और ये देखिए ये है बारह, साढ़े बारह इंच। ये हमारे छः नंबर कान्हा जी की ड्रेस है। तो ये भी मैंने देखिए सेम बिल्कुल इसी तरीके से बनाई हुई है, बेस बना करके हाफ में ये फ्रिल लगा दी, हाफ में ये लगा दी और यहाँ पर जो हमने कमर कट की है वो पौना इंच की, यानी कि एक इंच से दो पॉइंट कम हमने एक्स्ट्रा कट की है। सेम फिर ऐसी ही बूटी लगाई है और ऐसे ही देखिए इसकी पगड़ी बनाएँगे हम। तो यहाँ पर देखिए हमारी ये ड्रेस हो गई बड़े कान्हा जी की।
अब आपको छोटे कान्हा जी की ड्रेस दिखा देती हूँ। देखिए, ये है दो और तीन नंबर कान्हा जी की। इसका भी मेज़रमेंट देखिए आपको मैं बताऊँगी कैसे हमने इसको बनाया है। यहाँ पर डायामीटर कट किया है हमने, देखिए ये है साढ़े सात इंच, दो नंबर, तीन नंबर दोनों को आ जाएगा। और फिर हमने आधा इंच की इसमें कमर कट की है। कमर कट करने के बाद जितना यहाँ पर देखिए मेज़रमेंट है, तीन इंच है यहाँ पर। हाफ़ में देखिए डेढ़ इंच की हमने ये वाली फ्रिल तैयार की है, डेढ़ इंच की ये वाली तैयार की है। और फिर हमने देखिए इसको ऐसे ही डेकोरेट किया है। और देखिए पट्टी हमने जो लगाई है ये चोली की, ये पाँच इंच है, यानी कि आधा इंच अंदर गई हुई है, ग्यारह इंच हमने इसको लिया था और ऐसे डबल करके देखिए इसको लगा दिया। चौड़ाई जो हमने तैयार करके रखी है, इसकी देखिए हमने यहाँ पौना इंच की स्ट्रिप तैयार की है। इस तरह से हमने देखिए ये ड्रेस भी अपनी रेडी कर ली है। अब यहाँ पर देखिए इसकी पगड़ी बता देती हूँ आपको। देखिए दो नंबर काना की मैंने ये पगड़ी बनाई हुई है। दो नंबर काने के लिए आप जो पट्टी की गत्ते की लंबाई लेंगे वो सवा तीन इंच लेंगे और तीन नंबर के लिए आप यहाँ पर पौने चार ले लेंगे, पौने चार काफ़ी रहेगी। और हाइट जो लेंगे यहाँ पर वो हम बस डेढ़ इंच लेंगे दोनों के लिए, दो नंबर, तीन नंबर के लिए। डेढ़ इंच में से आधा ऊपर छोड़ देंगे पट्टी को, आधा नीचे और इस तरह से कर लेंगे। देखिए आधा ऊपर स्ट्रिप मोड़ने का हो जाएगा हमारा। और फिर हम ये देखिए बेस बना लेंगे। जो लिंक आपको मैं दूँगी डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर दो, तीन, चार, पाँच छः नंबर काना का बेस बनाना सिखाया हुआ है। पूरा बेस है, पट्टी कवर भी कैसे करना है सब बताया हुआ है, तो उसको आप देख लीजिएगा। फिर हमने देखिए कलगी बनाई है यहाँ पर, तो देखिए कलगी की जो मैंने ये देखिए ये चौड़ाई लिया है यहाँ पर, इसको मैंने तीन इंच लिया था, ये मैंने डबल लगाई हुई है। बड़ी पगड़ी में मैंने देखिए सिंगल लगाई हुई थी, यहाँ पर डबल नहीं किया हुआ था इसको, यहाँ पर मैंने डबल की हुई है। तो देखिए मैंने तीन इंच इसको चौड़ाई में लिया था और दस इंच इसकी लंबाई लेकर के दोनों कलगी को हमने ऐसे ही तैयार कर लिया है। और यहाँ पर देखिए एक चाँद बूटी लगा करके, इधर मोरपंख बूटी लगा करके छोटे छोटे स्टोन इसके ऊपर लगा दिए हैं। तो देखिए ये हो गई हमारे दो और तीन नंबर कान्हा जी की ड्रेस। इसको मैं अभी लास्ट में दो नंबर कान्हा जी को पहना करके दिखा दे दूँगी कि कैसा इस ड्रेस का लुक आएगा। अभी ये हो गई देखिए, फिर उसके बाद है श्याम बाबा जी की ड्रेस। देखिए जब श्याम बाबा जी पहनते तो बहुत ही खूबसूरत लगती है ड्रेस। और देखिए ये जो ड्रेस है और पगड़ी पगड़ी की वीडियो भी मैंने चैनल पर अपलोड कर रखी है, तो जो ये देखिए बड़े वाली पगड़ी है आप उसको भी देखकर बना सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा दोनों का। ये श्याम बाबा जी हमारे छः इंच के हैं, उनके लिए मैंने ये तैयार की है ड्रेस। और देखिए साथ में पटका तैयार किया है और फिर ये पगड़ी। तो इसका मेरे को बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूँगी, तो आप वहाँ पर जा करके इस पूरी ड्रेस को तैयार कर सकते हैं। वैसे सेम ऐसे ही बनेगी जैसे कि हमने देखिए ये वाली बनाई है हाफ हाफ करके, तो आप इसको भी एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा। तो चलिए मैं अब दो नंबर कान्हा जी को आपको ड्रेस पहना करके दिखाऊँगी कि किस तरह का लुक आएगा। देखिएगा ये मेरे दो नंबर के कान्हा जी हैं और ये मेरे मंदिर के कान्हा जी नहीं है क्योंकि मंदिर के कान्हा जी को मैं यहाँ पर नहीं लेकर आऊँगी। ये मैंने ऐसे ही वीडियो के लिए रखे हुए हैं, तो मैं इनको यहाँ पर भी रख लेती हूँ। मंदिर के कान्हा जी मैं कभी भी नहीं हटाती हूँ, वो वहीं पर ही विराजमान रहते हैं। इनको देखिए ऐसे हमें ये ड्रेस पहनानी है, चोली ऐसे करेंगे। देखिए चोली मैं हमेशा थोड़ी लंबी बनाती हूँ।
यहाँ से इस तरह से, और ये ड्रेस इनके हाथ के नीचे से ऐसे लेकर जाएँगे। आप इसको देखिए पीछे की साइड भी बाँध सकते हैं और आगे की साइड भी, वो आपकी मर्ज़ी है कि कैसे आप इसको बांधेंगे। दोनों तरह से आप कर सकते हैं। अगर आपको बूटी मोर पंख वाली इधर की साइड लानी है तो आप इधर की साइड इसको आगे करके बांधें, नहीं तो आप इसको ऐसे पीछे करके बाँध लें। अब देखिए जैसे हम इसको यहाँ पर बाँध देंगे और ये डोरी पीछे की साइड ऐसे नीचे की तरफ हाइड कर देंगे। अब हम लगाएंगे देखिए इनकी पगड़ी। तो यहाँ पर देखिए ये है इनकी पगड़ी, जो कि देखिए मैं बिना बालों के लगा रही हूँ, बाल वाले कान्हा जी मंदिर में है तो मैं बिना बालों के आपको लगा करके दिखा रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स कुछ इस तरह का लुक आएगा इस ड्रेस का, बहुत ही प्यारी लगती है। देखिए अभी रक्षाबंधन पर पहनाऊंगी अपने ठाकुर जी को, तो उसकी वीडियो भी हो सके तो मैं शेयर कर दूंगी आपको, अगर बन पाई तो। तो देखिएगा फ्रेंड्स बहुत ही सुंदर है ये ड्रेस, तो रक्षाबंधन पर आप ज़रूर बना करके देखिएगा अपने कान्हा जी के लिए, और कैसी बनी है आपकी ड्रेस मुझे ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स आपको समझ में आ गई होगी शायद ये ड्रेस बनाने का तरीका जो मैंने आपको समझाया है। अगर आपको कोई भी परेशानी, कोई भी दिक्कत है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, कुछ भी पूछ सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स हम मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। राधे राधे।